लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए मान दुर्गा को समर्पित नवरात्री के त्योहार का आगाज होने जा रहा है नवरात्री में मान दुर्गा की विधी विधान से पूजा करना चाहिए ऐसा करने से सकारात्म कूर्जा मिलती है वहीं कुछ लोग माता को प्रसंद करने के लिए नो दिन का व्रत करते हैं इस उपवास के दोरान लोग कोटू के आठे से बनी चीजों का सेवन करते हैं लेकिन कुटू से होने फायदों के बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं तो आये बिना देर किये जानते हैं कुटू से होने वाले फायदों के बारे में यदि आपका रक्त चाप उच है और हमेशा अनियंतरित रहता है तो आपको कुटू के आठे का सेवन करना चाहिए। कुटू के आठे का नयमित सेवन करने से रक्त चाप की समस्या दूर होती है। डाइबीटीज के रोगी भी कुटू के आठे को खा सकते हैं। इस आठे में HDL को लेस्ट्रॉल को बढ़ाने के साथ साथ LDL को कम करने का काम करता है। कुटे के आटे में आइरन, मैगनीशियम, कैलशियम, विटामिन B, जिंक और फॉलेट्स जैसे ज़रूरी तत्व पाए जाते हैं। इस आटे में कार्भो हाइडरेट 85% दी तो वही 25% दी उचसतर का प्रोटीन होता है। कुटू के आटे में मौझूद तत्व वजन कम करने में बेहद मददगार होते हैं।